Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो चलिए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं जो भी स्टूडेंट बीएससी नर्सिंग, देखिए आप जीएनएम करके भी बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जीएनएम कोर्स देखने वाले हैं और एएनएम कोर्स भी देख लेंगे। ये दोनों नर्सिंग के कोर्स हैं और एक कोर्स आपका फार्मेसी का कोर्स है जो B PHARMA, अगर B PHARMA आपको करना है और वो भी सैफई कॉलेज से, गवर्नमेंट कॉलेज है ये, तो आप भी गूगल पर सर्च कर लीजिए U P U M S dot A C dot in. इसका एप्लीकेशन फॉर्म आ गया है। आप एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद एंट्रेंस एग्जाम देंगे और फिर उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा, फिर ये कोर्स आप गवर्नमेंट कॉलेज से कर सकते हैं। देखिए ये जो इसका हम लोग इस वीडियो में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सिलेबस पूरा एक्यूरेट देखने वाले हैं, तो आप लोग लास्ट तक वीडियो देखिए। और जो भी स्टूडेंट का अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी में बीएससी नर्सिंग में एडमिशन नहीं हुआ है तो वो जीएनएम करके भी बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं। अभी मैं एकदम एक्यूरेट बताता हूँ वीडियो में कि कैसे आप आगे प्रोसीड कर सकते हैं। देखिए चलिए, अगर आप ये गूगल पे सर्च कर लेंगे तो जैसे ही गूगल पे आप ये सर्च करेंगे U P U M S dot A C dot in, ये पेज आपको खुलेगा जो पेज दिख रहा है। फिर आपको देखिए ये ही P D F C P NET combined paramedical nursing entrance test के नाम से ये टेस्ट हो रहा है, तो इसी पे आप क्लिक कर लीजिए और इसका पीडीएफ डाउनलोड करिए। जैसे ही इस पे आप क्लिक करेंगे ओके का ऑप्शन आएगा। देखिए इस ओके के ऑप्शन पे आप क्लिक करिए। तो चलिए मैं क्लिक करता हूं और एक पीडीएफ डाउनलोड होगा। फिर पीडीएफ को आपको हर एक पॉइंट को अच्छे से मैं एक्सप्लेन करके उसको दिखाता हूँ। तो देखिए मेरे पास पीडीएफ ये डाउनलोड है पहले से, तो पीडीएफ वहाँ से आप डाउनलोड करेंगे। ये देखिए संयुक्त फार्मेसी एवं नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 2023 CPPNET. तो ये आयुर ये देख लीजिए उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा में ये गवर्नमेंट कॉलेज है और इन इसकी इन्फॉर्मेशन ब्राउचर अभी कल ही डाउनलोड हुआ है और कल मैंने एक वीडियो बनाया था तो वो भी आप देख लीजिए ज़रूर, कुछ इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिल जाएगी। अगर ये एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो देखिए आपका एप्लीकेशन फॉर्म से लेके एप्लीकेशन फॉर्म तो आप फिलअप ही कर देंगे, फिर उसके बाद आप प्रिपरेशन करेंगे, प्रिपरेशन के बाद आप काउंसलिंग कराएंगे, फिर कॉलेज में आएंगे, कॉलेज में कौन सी बुक पढ़नी है सब पूरे इसी इसी के चैनल से आपको पूरी मिल जाएगी। कैसे प्रिपरेशन करनी है, कितनी वीडियो रिवाइज करनी है, सब बता देंगे। और देखिए हंड्रेड ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एट्टी फाइव क्वेश्चन ये समझिए कि मैं एकदम कंफर्म करता हूं कि आपके करेक्ट हो जाएंगे अगर आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे। तो चलिए हम देखते हैं। ये देखिए ऑनलाइन आवेदन आप एप्लीकेशन फॉर्म कब तक, कब से शुरू हो गया फिलअप करना, तो सत्ताईस छः से। आज तो डेट है, आज डेट है अट्ठाईस तारीख है। ये देखिए आज अट्ठाईस है, कल से ही फिलअप होना शुरू हो गया है। और ये देखिए ऑनलाइन आवेदन कब तक आप सत्ताईस जुलाई तक, ये देखिए आपका सत्ताईस जून से शुरू करेंगे और सत्रह जुलाई तक आप, आपके पास बीस बाईस दिन है, तो अभी आपके बीस दिन मान के चलिए आप एप्लीकेशन फॉर्म अगर फिलअप करना है तो इसका डेट ना इंतज़ार डेट ना इंतज़ार करें और फिलअप कर दें, क्योंकि इसके जो ये देखिए और ज़्यादा समय आपके पास है नहीं, लास्ट में तीस जुलाई को आपका इसका पेपर भी है। तो अभी से अगर काउंट करें तो आपके पास तीस पैंतीस दिन मान के चलिए कि आपके पास टोटल समय है। तीस दिन मान के वन मंथ आपके पास समय है। इसी में आपको सब कुछ करना है, पढ़ाई भी करना है, एप्लीकेशन भी फॉर्म भरना है और सोचना भी ज़्यादा है कि कितना पढ़ना है कितना छोड़ना है। तो ये सब चीज़ें अच्छे से देख लेंगे। ये देखिए इसमें ऑनलाइन आप फॉर्म कब भरेंगे मैंने बता ही दिया है। इंपॉर्टेंट कुछ इसमें दिया गया है, जो ये इसकी वेबसाइट है, इसकी वेबसाइट पे आप जाके सब कुछ अवलोकन कर सकते हैं। फिर ये देखिए इसमें आप हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है, कोई भी प्रॉब्लम एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय होती है तो ये उसका मोबाइल नंबर है और इसकी ईमेल आईडी ये है, तो यहाँ से आप संपर्क कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट में हम लोग देखेंगे कौन-कौन से कोर्सेस इसमें इंक्लूड हैं। तो देखिए इसमें अगर देखिए कोर्सेस की बात करें तो इसमें तीन कोर्स ओनली इंक्लूड इस साल किया गया है और जितने भी कोर्स थे वो अटल बिहारी अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी के थ्रू हो गए। पैरामेडिकल के जो जितने भी डिग्री कोर्स थे वो अटल बिहारी के थ्रू हो गए और नर्सिंग में बीएससी नर्सिंग अटल बिहारी के थ्रू हो गया। अटल बिहारी दो एग्जाम कराती है, एक पैरा का एग्जाम कराती है, एक नर्सिंग का एग्जाम कराती है। अब देखिए और फिर B pharma, B pharma में यहाँ पे साठ सीटें हैं और B pharma के लिए आपको देखिए क्राइटेरिया अभी आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, किस सब्जेक्ट से होने चाहिए, अभी सब नीचे मैं बता ही दूंगा। जीएनएम देख लीजिए, जीएनएम की भी साठ सीटें हैं। जीएनएम देख लीजिए, जीएनएम बॉयज़ भी कर सकते हैं और गर्ल्स भी कर सकते हैं। ये देख लीजिए बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों कर सकते हैं जीएनएम कोर्स, जो नर्सिंग का कोर्स होता है। और एएनएम ओनली गर्ल्स कर सकती हैं। ये देखिए एएनएम में भी पचास सीटें हैं, तो पचास साठ साठ ये सीटें हैं। तो एएनएम में एएनएम ओनली ये देखिए लिखा है महिलाओं के लिए होता है, ओनली गर्ल्स के लिए एएनएम कोर्स होता है, ये भी नर्सिंग का कोर्स होता है। अब इसमें टोटल अगर सीटों की बात करेंगे तो एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर सीटों पे आपके कंपटीशन एग्जाम होने वाले हैं। अब देख लीजिए इसके सब जॉब क्राइटेरिया दिए गए हैं कि कहाँ पे आपकी जॉब लगेगी, आप कोर्स कंप्लीट कर लें, कर, कर लेंगे, तो ये सब दिया गया है। और देखिए यहाँ आप देख लीजिए एप्लीकेशन फॉर्म की जो फीस है ना, ये इतना ज़्यादा कर दिए हैं ना कि स्टूडेंट यहीं से घबरा घबरा रहा। मैं खुद घबरा रहा हूँ भाई। जब आप पहले पहले मान लीजिए छः सौ साढ़े छः सौ सीटें थी, सभी कोर्स इसमें इंक्लूड थे, तब भी आप यही इतने ही पैसे लेते थे। यार पैसे इतने अधिक स्टूडेंट के पास नहीं होते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म इतने पैसे, तो क्या करेंगे आप? अगर फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको पेड करने ही पड़ेंगे, तो आप कर लीजिए, आपका भविष्य आगे बन जाएगा। अगर आप नर्सिंग में कोर्स करना चाहते हैं, ये कोर्स करना चाहते हैं तो आपके लिए तो आप भर सक भरिए ज़रूर, पैसे मत सोचिए, पैसे तो बाद में कमा ले कमा ही लेंगे हम लोग, तो पैसे काफ़ी ज़्यादा हम लोग बाद में कमाएंगे, तो आप भर दीजिए अभी। देखिए आपके अगर आप जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के हैं तो आपको तीन हज़ार रुपये पेमेंट करने पड़ेंगे एप्लीकेशन फॉर्म फॉर्म भरते समय। और आप शेड्यूल कास्ट या फिर schedule tribe S C S T category के स्टूडेंट हैं तब भी आपको दो हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। देखिए कितना अधिक फीस लग रही है। और ये देखिए इसमें दिया गया है सब कुछ शुल्क जमा करना होगा। अन्य श्रेणी यहाँ पे देखिए आप एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय जब आपका पूरा सेव कर देंगे, कंप्लीट हो जाएगा, उसका आप प्रिंट आउट ज़रूर निकलवा लीजिएगा। और ऑनलाइन करने में अंतिम तिथि का प्रतीक्षा ना करें, मतलब लास्ट डेट तक, ये नहीं कि सत्रह जुलाई तक एप्लीकेशन फॉर्म भरने का है तो आप लास्ट तक फॉर्म ही भर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं। आप जल्दी से जल्दी फॉर्म भरें और पढ़ाई शुरू कर दें, क्योंकि ज़्यादा समय भी नहीं है ना, तो पढ़ना भी पड़ेगा। ये देखिए यहाँ से काफ़ी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। तो CPPNET प्रवेश परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। ये देखिए यहाँ का सिलेबस देख लीजिए, सिलेबस काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। अगर सिलेबस की बात करते हैं तो देखिए पहले ये जान लीजिए कि पेपर आपका कैसा आएगा। पेपर जो पेपर लैंग्वेज की बात करेंगे तो पेपर लैंग्वेज अटल बिहारी तो ओनली इंग्लिश में ही पेपर कराती है ना, लेकिन ये यहाँ पे आपको इंग्लिश प्लस हिंदी दोनों क्वेश्चन, दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। हिंदी में भी इंग्लिश में आपका डेस्कटॉप पे आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन जो आपके एंट्रेंस एग्जाम होने वाले हैं ये ऑनलाइन ही एग्जाम होगा। और सेंटर की बात करें कि कहाँ कहाँ पे ये सेंटर प्रोवाइड किया जाएगा, तो जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे तो उसमें ऑप्शन देगा। वैसे सभी सिटी में रहती हैं, कानपुर, इटावा छोड़ के सभी जगह रहता है, इलाहाबाद, गोरखपुर, बस्ती, काफ़ी जगह रहता है। तो आप जब एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहाँ पे सब चीज़ें सेंटर चूज करने का ऑप्शन देगा। वैसे सभी सिटी में रहते ही हैं, आगरा में भी काफ़ी सिटी में रहते हैं, कानपुर, लखनऊ, सब जगह। तो आप एप्लीकेशन फॉर्म भरिए, आपके सभी जगह आपको मिल जाएंगे सेंटर। अब देखिए क्वेश्चन पेपर आपका हो गया, हिंदी इंग्लिश दोनों आएगा। और सिलेबस कहाँ से पूछा जाएगा, तो सिलेबस की अगर बात करेंगे तो आपका देखिए अलेवेंथ क्लास से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अलेवेंथ क्लास से, और आपके ट्वेल्थ क्लास से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दोनों से क्वेश्चन आएंगे, अलेवेंथ क्लास से और ट्वेल्थ क्लास, क्योंकि टेंथ एंड ट्वेल्थ बेस पे ये एंट्रेंस एग्जाम होता है। इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है ये भी थोड़ा सा जान लीजिए, अभी आगे दिया गया है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर बात करें कि ये स्टूडेंट, कौन से स्टूडेंट ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसका जो है, पहले तो ये आप यूपी के होने चाहिए, उत्तर प्रदेश के स्टूडेंट ही ये ओनली फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और आपको टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों पास होना चाहिए, टेंथ भी और ट्वेल्थ भी दोनों पास होंगे तभी ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और आपकी एज की बात किया जाए तो मिनिमम एज जो है आपकी सत्रह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज की बात करें तो थर्टी फाइव ईयर्स होने चाहिए। और कैटेगरी वाइज स्टूडेंट को तो रिलैक्सेशन पाँच साल तीन साल और मिलता ही है। तो ये मिनिमम और मैक्सिमम एज की बात हो गई। और तो इसमें देखिए आपको जब को, कोई एग्ज़ाम देंगे तो आपके फिजिक्स से क्वेश्चन आएंगे, दो सेक्शन पेपर बनता है यहाँ पे, पेपर फर्स्ट बनते हैं और पेपर सेकंड बनता है, लेकिन पेपर एक ही भरना पड़ता है। उसमें ऑप्शन में देता है जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे तो आप पेपर फर्स्ट चूज कर रहे हैं कि पेपर सेकंड चूज कर रहे हैं। पेपर फर्स्ट वही स्टूडेंट चूज करते हैं जो स्टूडेंट साइंस से पढ़े होते हैं, मतलब बायोलॉजी वाले स्टूडेंट फिलअप करते हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स से आपके 33 क्वेश्चन, केमिस्ट्री से भी 33 क्वेश्चन और बायोलॉजी से 34 क्वेश्चन, टोटल मिला के 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब जो स्टूडेंट देखिए आर्ट से होंगे, कॉमर्स से होंगे और अदर स्टूडेंट होंगे, तो जैसे तो वो कौन से स्टूडेंट फॉर्म, ये देखिए इसमें साइंस, बायोलॉजी और मैथ वाले दोनों स्टूडेंट ये फॉर्म जब फिलअप करेंगे तो पेपर फर्स्ट ही चूज करेंगे। अगर वो बायोलॉजी से भी होंगे और मैथ से भी होंगे तो पेपर फर्स्ट चूज करेंगे। अभी ये भी देखेंगे कि बायोलॉजी स्टूडेंट जो किए हैं ट्वेल्थ और जो मैथ से किए हैं आर्ट कॉमर्स कौन से कोर्स इसमें कर सकते हैं, सभी कोर्स नहीं कर सकते तो अभी वो भी देख लेंगे। तो ये देखिए सेकेंड ऑप्शन आप वो स्टूडेंट चूज करेंगे जो आर्ट कॉमर्स और अदर स्टूडेंट से ट्वेल्थ पास किए होंगे। उनके लिए जनरल इंग्लिश से ट्वेंटी क्वेश्चन आएगा, जनरल इंग्लिश से ट्वेंटी क्वेश्चन और जनरल स्टडीज़ से सामान्य अध्ययन से सिक्सटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होंगे। मेरे चैनल के थ्रू आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी कर सकते हैं। ओनली मैं तीन सब्जेक्ट कवर कराता हूँ। वैसे भी नर्सिंग एप्टीट्यूड, जीके, जीएस भी कराता हूँ और इंग्लिश भी कराता हूँ, लेकिन यहाँ पे तो नहीं पूछा जाएगा ना। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी जितना बता दूंगा उतना वीडियो कर लेंगे, हंड्रेड परसेंट ये समझिए आप साठ पैंसठ क्वेश्चन कर ले जाएंगे, उसमें कोई दो राय की बात नहीं है। तो ये देखिए यहाँ यहाँ पे दिया गया है कि आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए। यहाँ पे देख लीजिए नोट दिया गया है, अभ्यर्थी द्वारा जिन विषयों से इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण की गई है तथा आवेदन के समय आहर्त हेतु जिन विषयों का उल्लेख किया गया है, अभ्यर्थी को उसी विषय से संबंधित प्रश्न पत्र पेपर फर्स्ट या पेपर सेकंड उपलब्ध कराया जाएगा। तो एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय ये सावधानी रखें, नहीं तो वहीं से गलती हो जाएंगे। पता चलेगा बायोलॉजी वाले स्टूडेंट हैं और पेपर सेकेंड वहाँ पर आप चूज किए हैं तो वहाँ पर आपको वो आर्ट कॉमर्स वाला मिल जाएगा। तो अच्छे से ध्यान रखिए। चलिए ये भी कवर करते हैं कि देखिए अगर B PHARMA कोर्स करना है और जीएनएम कोर्स करना है, एएनएम कोर्स करना है, ये तीन कोर्स अगर करना है, तीनों कोर्स करना है तो आपको पहले फिजिक्स फिजिक्स और केमिस्ट्री, बायोलॉजी, बायोलॉजी वाले स्टूडेंट जो हैं ये तीनों कोर्स कर सकते हैं। और देखिए इंटरमीडिएट फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स अगर आपके पास है, मैथ वाले स्टूडेंट ये तीनों कोर्स कर सकते हैं। मैथ वाले स्टूडेंट भी तीनों कोर्स कर सकते हैं, या B PHARMA हो या जीएनएम हो या एएनएम हो। लेकिन एएनएम और जीएनएम देख लीजिए, एएनएम जीएनएम के लिए थोड़ा सा इसमें देखिए क्या चीज़ें लिखा गया है। Art, commerce, other stream mention in information brochure, information brochure में मेंशन है, please ensure the only only vocational study in health care science is eligible for GNM and ANM, vocational study in any other stream is not eligible for GNM ANM. यहाँ चीज़ें देख लीजिए अच्छे से लिखा गया, प्लीज़ इंश्योर करिए अपने आप को that only vocational study in health care science in eligible for, जो हेल्थ केयर साइंस जो संबंधित है हेल्थ स्टडी से वो एएनएम और जीएनएम के लिए है। तो ये देख लीजिएगा सभी कोर्स सभी, या आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी कोई भी हो तो आप सभी तीनों कोर्स आप एलिजिबल हैं, एलिजिबल कोर्स हैं, तो तीनों कोर्स आप चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे दिया गया है जब आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा, परीक्षा होगा तो बायोमेट्रिक होता है। बायोमेट्रिक के समय आप एंट्रेंस एग्जाम जब देने जाएंगे तो हाथों में क्या नहीं होना चाहिए, कोई डाई नहीं होनी चाहिए, मेहंदी नहीं होनी चाहिए, वैक्स नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बायोमेट्रिक होगा ना तो जो थंब होता है ना वो एक्सेप्ट नहीं करता है, तो आपको एंट्रेंस एग्जाम देने भी नहीं दिया जाएगा।
फिर देखिए आरक्षण दिया गया है। आरक्षण आप जब एंट्रेंस एग्जाम देंगे आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट होगा तो आपको आरक्षण प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन देखिए S C S T category के लिए पुराना भी सर्टिफिकेट चल जाएगा, लेकिन ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो आरक्षण सर्टिफिकेट होता है, करेक्ट मतलब आपका जात प्रमाण पत्र जिसको बोलते हैं, तो वो आपका लेटेस्ट होना चाहिए, सिक्स मंथ के अंदर का बना होना चाहिए। नेक्स्ट में हम देख लीजिए प्रवेश पत्र आपका तो ऑनलाइन ही प्रवेश पत्र आएगा जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे। परीक्षा परिणाम ये देख लीजिए आपकी जो रिजल्ट आएगा वो भी ऑनलाइन ही आएंगे और काउंसलिंग भी आपकी ऑनलाइन काउंसलिंग चलेगी। काउंसलिंग जब चलेगी तो पूरा इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर देंगे, एडमिशन प्रोसेस के समय भी बता देंगे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। लेकिन अभी इससे रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपके, जैसे आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप जाएँ करने जाएंगे उसका आप प्रिंट आउट ले लेंगे, एडमिट कार्ड होगा उसका प्रिंट आउट सब आप अच्छे से रखिए, सब ये डॉक्यूमेंट्स के ऊपर वीडियो आ जाएगी। और देखिए अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो इस कॉलेज में आपको हॉस्टल भी मिल जाता है, हॉस्टल प्लस आपको पढ़ाई तो चलती है। कैंपस तीनों का सेम है, एएनएम जीएनएम तो सेम बिल्डिंग ही है और फार्मेसी का अलग बिल्डिंग है, तो कैंपस सेम है और गवर्नमेंट कॉलेज है, ये अच्छी बात है। कम फीसों में आपके कोर्स हो जाएंगे। जैसे देखिए डे स्कॉलर, डे स्कॉलर का मतलब जो हॉस्टल नहीं लेते हैं, जैसे यहाँ के जो लोकल लोग होते हैं काफ़ी पास में जिसका घर होता है वो हॉस्टल नहीं लेते हैं, तो हॉस्टल अगर नहीं लेते हैं तो इन कोर्स के लिए आपको उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको पेमेंट करना पड़ेगा। जैसे उनतीस हज़ार किसको पेमेंट करेगा, जो फार्मेसी वाले हैं। और G N M N M तो डिप्लोमा कोर्स है ना, तो डिप्लोमा कोर्स के लिए तो पच्चीस हज़ार रुपये आपके पर ईयर लगेंगे एक साल के। अब इसमें हॉस्टल भी इंक्लूड है, ये देखिए आगे आइए अभी बता रहे हैं। कासन मनी है, परीक्षा शुल्क है, इसमें देखिए छात्रा शुल्क इसमें इंक्लूड नहीं है। चलिए बात करते हैं यहाँ पे, अभी आपको क्लियर कराते हैं। ये देखिए हॉस्टलर, अगर आप हॉस्टल भी लेते हैं तो आपका ये देखिए पूरा दिया गया है कि केवल प्रवेश के समय प्रवेश शुल्क आपका ये देखिए दो हज़ार, परीक्षा शुल्क आपके बाईस हज़ार पाँच सौ, कासन मनी जो ये रिफंडेबल होती है ये भी पाँच हज़ार लगेगा। और छात्रावास ये देखिए अगर आप हॉस्टल लेते हैं तो चार हज़ार आठ सौ रुपये लगते हैं, ये एक साल का फीस होता है सब जितना मैं बता रहा हूँ। फिर नेक्स्ट ईयर आपके फिर दोबारा फीस लगते हैं। तो देखिए टोटल फीस अगर आप B PHARMA यहाँ कोर्स लेते हैं क्योंकि वो बैचलर कोर्स है तो चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये लगेंगे। और अगर G N M N M करते हैं तो हॉस्टल भी लेते हैं तो उनतीस हज़ार उनतीस हज़ार आठ सौ रुपये लगते हैं। पहले पच्चीस हज़ार लग रहे थे, उसमें चार हज़ार आठ सौ हॉस्टल के भी जुड़ जाएंगे, तो उनतीस हज़ार आठ सौ रुपये आपको डिप्लोमा कोर्स के लिए हैं। और प्रवेश पत्र प्रवेश प्राप्त करने के पश्चात यदि अभ्यर्थी प्रवेश निरस्त करने हेतु अनुरोध करता है तो शुल्क वापस करने के संबंध में विश्वविद्यालय के नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। तो आप एडमिशन लेते हैं, फिर कॉलेज को लेफ्ट करते हैं, अपनी सीट को लेफ्ट करते हैं, तो वो पैसा मिलता नहीं है, वही चीज़ ये कहना चाह रहे हैं। तो इतनी चीज़ मैं पूरा इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दिया। चलिए कुछ इन्फॉर्मेशन आपको और चीज़ें इसमें ऐड करते हैं, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट तो यही है ना। चलिए कट ऑफ के ऊपर बात कर लेते हैं कि कितना कट ऑफ रहेगा तो यहाँ की सीटें मिल जाएंगी। तो आप ये देखिए 60 मान के चलिए कि 60 के प्लस आप सही करें अगर आप जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के हैं तो दो चार क्वेश्चन इधर उधर एग्जैक्ट कट ऑफ के ऊपर आएगी, लेकिन 60 के प्लस क्वेश्चन आप सही करने की कोशिश करें। और आप अगर एससी कैटेगरी के एसटी कैटेगरी के हैं तो इसमें भी 50 में भी चल जाएगा, यहाँ पर 45 पे भी चल जाएगा, मिल जाएंगी, लेकिन इसके ऊपर ही होने चाहिए भाई। तो कट ऑफ आप अच्छे से करिए कि आप 60 के प्लस ही क्वेश्चन सही करें, 100 क्वेश्चन तो पूछे ही जाएंगे ना। तो अब देखिए चलिए हम बात करते हैं कि जीएनएम, काफ़ी स्टूडेंट ये कहते हैं कि बीएससी नर्सिंग जीएनएम के बराबर है क्या, तो जीएनएम भी नर्सिंग का कोर्स ही है, जीएनएम भी कोर्स जो है नर्सिंग का कोर्स है। अब जीएनएम के बाद देखिए जीएनएम बॉयज और गर्ल्स दोनों कर सकते हैं। जीएनएम के बाद आप देखिए अगर इक्विवेलेंट किसके बराबर हो जाएंगे, बीएससी नर्सिंग के बराबर। बीएससी नर्सिंग जैसे कोई एप्लीकेशन फॉर्म आप जॉब के लिए निकलता है, बीएससी मतलब नर्सिंग के लिए, नर्सिंग ऑफिसर के लिए, तो क्या होता है जीएनएम डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते। तो आप जीएनएम देख लीजिए, जीएनएम 3 साल का होता है, अगर 2 साल का पीबी कर लेते हैं, पीबी बीएससी नर्सिंग होता है, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग अगर कर लेते हैं, ये 2 साल का कोर्स होता है, तो आप इक्विवेलेंट हो जाते हैं बीएससी नर्सिंग के। या फिर आप जीएनएम करने के बाद 2 साल किसी हॉस्पिटल में, जहां 50 बेड हॉस्पिटल में आप जॉब कर लेते हैं, तो वहाँ 2 साल का एक्सपीरियंस हो जाता है, तब भी आप बीएससी नर्सिंग के बराबर हो जाते हैं और आप सभी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा। एक साल मान लीजिए अगर आपका अटल बिहारी वाजपेयी में एडमिशन नहीं हुआ है तो आप बीएससी नर्सिंग में, तो आप जीएनएम ही कर लीजिए, एक साल यहाँ पे लगाएंगे, एक साल आप तैयारी भी करेंगे, तो ये आप जीएनएम कोर्स कर सकते हैं। और देखिए अदर स्टेट वाले स्टूडेंट ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं, मैंने बता ही दिया था। एग्ज़ाम सेंटर के बारे में मैं बता ही दिया कि एग्ज़ाम सेंटर आपके सभी लगभग ये समझिए कि सभी सिटी में आपको एग्ज़ाम सेंटर मिल जाएंगे। और सिलेबस के बारे में बता दिया। और ये भी तो ये इस कॉलेज में देखिए, इस कॉलेज में सब कुछ सही है क्योंकि मैं इसी कॉलेज में पढ़ता हूँ ना, तो मुझे सब चीज़ें यहाँ की पता है। आपका रहना, रहने का पढ़ाई सब सही है, तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसी कॉलेज में 2019 बैच का स्टूडेंट हूँ, बीएससी नर्सिंग लास्ट ईयर इस समय चल रहा है। तो डिप्लोमा देख लीजिए। और काफ़ी स्टूडेंट ये भी पूछ रहे हैं कि जो इसमें और डिप्लोमा की जो और सीटें थी वो किसके थ्रू भरी जाएंगी, जैसे डीएमएलटी था, फिर उसके बाद काफ़ी, तो वो फैकल्टी के थ्रू भरी जाएंगी भाई। जो फैकल्टी पूरी कराती है ना, फैकल्टी फैकल्टी टोटल सीटें फिलअप की जाएंगी। फैकल्टी का कब एप्लीकेशन फॉर्म आएगा, जो मेरिट बेस होता है, टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास में जितने आपके मेरिट होंगे उसके बेस पे होगा, तो वो लगभग लगभग 15-20 दिन इंतजार करिए, फैकल्टी के थ्रू एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे। तो ये देखिए, और ये भी स्टूडेंट पूछते हैं क्या ये जो एप्लीकेशन फॉर्म भराए जा रहे हैं ये सभी एक कॉलेज में होंगे, तो ये सिर्फ एक ही कॉलेज का गवर्नमेंट का ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ये नहीं कि 2-3 कॉलेज में आपके एडमिशन होंगे, ओनली वन कॉलेज।
और इसमें कोर्स तो मैंने बता दिया। हाँ, ये एक चीज़ और काफ़ी स्टूडेंट ये भी पूछेंगे कि ये जो क्वेश्चन, ये एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है, ये इसमें निगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं? तो भाई निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, आपको हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन टोटल करने हैं, नहीं आ रहे हैं तब भी तुक्का लगा देना, हो सकता है सही हो जाए। तो ये सब चीज़ें हो जाएंगी, निगेटिव मार्किंग होती नहीं है। और प्रिपरेशन कैसे करना है आपको physics, chemistry, biology next video में मैं बता ही दूंगा कि मेरे चैनल के माध्यम से, इसी चैनल के माध्यम से, जिस चैनल पे आप देख रहे हैं वीडियो, इस चैनल के माध्यम से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में प्लेलिस्ट क्रिएट कर दूंगा कि आप U P M S C P NET ये entrance exam physics, chemistry, biology, देखिए फिजिक्स में आपके थर्टी थ्री क्वेश्चन आएंगे ना, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन मैं सही करा दूंगा चैनल से ही अपने, लेकिन आपको करना पड़ेगा सब वीडियो। एक महीने में कितना आपको कुछ पढ़े तो होंगे ही ना, क्योंकि एक महीना तो सफिशियंट है नहीं, काफ़ी वीडियो आपको रिवाइज करनी पड़ेंगी। केमिस्ट्री भी थर्टी थ्री क्वेश्चन आएगा, यहाँ पे भी अट्ठाईस क्वेश्चन, अट्ठाईस उनतीस क्वेश्चन आप सही कर सकते हैं। बायोलॉजी में चौंतीस क्वेश्चन आएगा ना, तो चौंतीस के चौंतीस क्वेश्चन के हर एक क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको वीडियो में, जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि सिलेबस पूरा कवर किया हूँ ना, सिलेबस छोड़ा ही नहीं हूँ, एनसीईआरटी पैटर्न पूरा एनसीईआरटी के आउट भी, तो सभी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे एग्जाम में, एग्जैक्ट क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो सब कर सकते हैं आसानी से। लेकिन वही है कि एक समय कम है और पढ़ना ज़्यादा है, तो थोड़ा सा आप उसी लिए तो मैं कह रहा हूँ साठ प्लस आप तो करिए ही, ज़रूर करिए। तो ये सब चीज़ें आपको बता दिए और काफ़ी चीज़ें आप कवर कर दिए हैं, कोई चीज़ छूटा होगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तो चलिए, आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है तो आप जल्दी से फॉर्म भरिए और आप जीएनएम से बीएससी नर्सिंग आप कर सकते हैं। लेकिन एएनएम करने के बाद आप एएनएम तो लड़कियां ही करती हैं, तो उनका भी करियर सही रहता है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और बेस्ट वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे। Thank you.